भारज जोडो यात्रा बिहार में होगा और वो भी लगवक 50 दिन का होगा लगातर उस संधर में बाचीत होगा हमारे प्रदेश अध्यक बदर्मोहन जाजी हैं भारज जोडो यात्रा का बिहार का जो कोडिनेटर हैं हमारे अवदिश सिंग जी है कल स्री दिग्विजा सिंग जी पूर्फ मुख मंत्री और भारज जोडो यात्रा के प्रमुख नतुर तले रहे हैं और स्री जैराम रमिश जी दोनों आ रहे हैं और उस जात्रा के संदर मे कोडिनेट करेंगे और मारगरसन देंगे इसलिए हर डिष्टीक्ट के भारत होड़ों यात्रा के कोडिणीटर विलॉक के कोडिणीटर डिष्ट्क के प्रेसिडेंट हमारी जितना एम-पी एम-ले मिनिस्टर और जितना senior leaders हैं, सभी लोगों की उबस्तिती में कल भारती यात्रा जो बिहार में होगा, वो समंदर मन्थन की तरह, आज मानता के लिए धर्म की मन्थन क्या जाएगी, और लगभग 20 जिले में यात्रा को पहुंचने की बात क्या गया है, लेकिन यात्रा हर जिले से निकलेगी, और एक प्रमुख धारा में, बाचित हुई यह अभी तक कल फाइनल होगा, यह सोचा गया है कि मन्दार से निकल कर, समंदर मन्थन से निकल कर, हर धर्म स्तिस्थस्थली जो है बिहार में, हर धर्म के, दोरा करते करते, बोध गया में अंत क्या जाएगा, राहुल गांदी रहेंगे इस यात्रा में, यात्रा राहुल जी का जो है भारत जोड़ो जात्रा एक लाइन दक्खिन से पूरा उतर तक का निरधारित है, ओचेंज नहीं हो सकता, लेकिन उस जात्रा के साथ इस जात्रा को जोड़ने के लिए, हर राज्यों में जात्रा क्या जा रहे हैं, उन राजियों में भारत जोड़ो जात्रा क्या जा रहा है और उस जात्रा का लख्य को हासिल करने के लिए और जात्रा के जोड़ने के लिए पूरे भारत को जोड़ने के लिए सभी प्रकार के जाती धर्म बर्न के साथ जो काम क्या जा रहा है जो कारिकम लिया जा रहा है उस जितने सेनियर लीडर्स हैं, अविदे, अखिलेश चिंग जी, MP हैं, वो भी करेंगे, हमारे मंत्री लोग भी करेंगे, सब को चलना पड़ेगा. बहुत गया, बहुत गया में जो यात्रा कांथ होगा, तो बहां लालू, महा रहूल जी रहेंगे? रहूल जी, उस जात्रा में रहेंगे, नहीं रहेंगे, वो बाचीत क्या जागा, अगर एक देव दिन ब्रेक होता है, तो उनको लाने का प्रोयास कर सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है, उस समय वो कहां पे होंगे, अगर वो दिल्ली से पार हो गया होंगे, तो संभावना न पूर्णी उठ्चुनाओं की घृतना हो चुकी है, जंदा दलियों प्रास्ट्री पार्टी के प्रदेश सध्यक्ष्पियां, क्या किस तरीके से जहते हैं, चुकि बीजेपी वहां फिर AIM को भी खड़ा कर रही है, कि कि बीजेपी MIM को तो खड़ा हर जगा कर रही है, बी अधिके नेता है, कि शराबंदी कानू समोच ने जादा तर आप देखेंगे उसकी फाइदा विकास में, जो सिख्या के कहत्रे में, स्वास्त के कहत्रे में, लोगों में, जो सांती, अमन और चेन, जहां तक हासिल किया गया है, वो कोई कम नहीं है, इसलिए इसलिए बात उ अधिने आपकी बात लोग कर सकते हैं, लेकिन कंग्रेस जड़ जड़ में है, आप पिछले चुनाव की स्थीती देख लिए, और अभी जो कारिकम चल रहा है, तो पास डेवलप्मेंट हो रहा है, बीजेपी अगर नजर नहीं आ रहे है, तो भारों जड़ों जात्रा से ब कोई अगर गौड निकालता है, कोई माफिया तो उसमें बीच-पीच में होता है उसके संसोधन, तो आप लोग ने कोई एक बयान दिया, जो पीने वाले को नहीं पकड़ा जाएगा, ऐसा कोई बयान नहीं था, जिस तरह से हमारे विधायका जी का बयान है, कुछ-कुछ है उन्होंने कोई लिखित बयान नहीं दिया है, हम सभी लोग सराब बंदी के पक्ष में सपत लिये हैं, प्रन लिये हैं, और हम लोग चाहते हैं जिसको सक्ती से लावू किया जाए, और माफिया तक जो उसके काट में कोई निकालते हैं, कोई रास्ता, उस पर भी सक्ती से, प्रस्ती है, को शरकार बीचारेगे, सरकार अपना इसमें बिचार करेगी, करें इस वात नहीं कोई अगर गरबड़ी होती है, सरकार को इस बात का नॉलिज होता है, तो समय-समय पर उसको संसोदन भी करती है, वानिय एको लतीने मेल के लिका लिकाते हैं ने मांजी लिकाते हैं क्या कर लिकाते हैं